जैहिन वंदे मातरम, स्वगत है आप सभी का गुरुजी वर्ड एक्जाम स्टड़े पैटफॉर्म में दोस्तो अब तक की सबसे सुपर फास्ट वीडियो यानि 20 मिनट में 50 ऐसे महत्वपूर्ण क्वेशन्स को देखेंगे सबसे तेज ये वीडियो रहेगी और मैं कहूंगा कि all chapter को हमने समाहित कर लिया है तो चलिएगा पहले question से आगास करेंगे हिंदी के सभी chapter का हम धुआ धुआ करेंगे पहला question चार options के साथ और मैं हर वहन हर भाई हर ग्रहडी से कहना चाहूंगा कि 50 में कम से कम हिंदी अच्छी आया आपकी तो आपका जो score होना चाहिए वो 28 का होना चाहिए एक से अधिक वर्णों के मेल को क्या कहा जाता है ये हिंदी में पूछा जाता है कहता है कि वो बता दीजिएगा कि एक से अधिक वर्ण जब मिलते है तो उनको क्या कहा जाता है तो उनको वेंजन कहा जाता है क्योंकि वेंजन कभी वी बिना सुर के मिल नहीं सकता बन नहीं सकता इनकी संख्या होती है कितनी भाईया होती है 33 होती है और अगर सुरों की संख्या बात करें तो 11 होती है और वर्ड की या अक्षर की बात करें तो हिंदी में होती है 52 अगला क्विशन आपके स्क्रीन पर है सेकेंड नमबर निम्लिकित में से अंतस्त वेंजन कौन सा है जब अंतस्त वेंजन की बात करें दोस्तों क्या है अंतस्त वेंजन मिर्खित में कौन सा होगा, तो चार अंतस्त वेंजन होते हैं, ये किया, एक रा और एक ला, और एक वा होता है, जिसमें वा दिखरा है आपको, इसलिए इस question का answer C option सही हो जाएगा, अगला question आपके screen पर है, 4 number, 4 number आपको बताना है, कहता है कि जिस समास में प समास हो जाएगा, हिंदी में अगर पूछा जाए समास कितने प्रकार के होते हैं, तो समास के जो प्रकार होते हैं, वो च्छे होते हैं, और दिखु समास की बात अगर करी जाए, तो इसमें संख्या बाची पत्पधान होता है, इसमें कोई भी पत्पधान नहीं होता, इसम दोनों पदप्रधान होते हैं और अगर पूछा जाए कि समास कैसे बनता है तो समास बनता है सब्दों के मेल से आंसर डी होगा अगला कुछन निमलिखित में कौन सा उस्म वेंजन है सब कुछ बताऊंगा उस सबसे सूपर फास्ट भी होगा ऐसा भी नहीं है कि कुछन का आं हिंदी से जुरूर जुड़िएगा दिल से जुड़िएगा हम हिंदी हैं हम हिंदुस्तानी हैं आईए कुछ से नंबर फोर फोर की बात करें तो दोस्तों उस मेंजन होते हैं आपके चार जैसे यारा लावा अंतस्त होता है ऐसे ही आपके सा ये वाला सा एक ये वाला सा औ और एक ये हा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा उस मेंजन option number A होगा अगला जो सब्द दो वाक्यांसों सब्दों और वाक्यों को जोडने का कारे करते हैं उनके लिए हम कौन सा options lock करेंगे दोस्तों हम कहते हैं कि जब वाक्यांस को या पदों को या वाक्यों को जोड़ दो तो क्या होंगे भाया एक या एक से अधिक चीजें जुड़ती हैं तो हम उनको समुच्चे बोधक की स्रेणी में लेते हैं इस चीज को आप याद रखेंगे यहाँ पर option number C होगा अंगुली का तदभो रूप क्या होता है अंगुली का तदभो रूप क्या होता है कमेंट कीज तदभो रूप है अंगुली एक तदभो रूप है लेकिन इसका अगर हम तदभो रूप देखते हैं दोस्तों तो वो हमारा उंगली हो जाता है हम आल लेडी यही चीज कहते हैं कि हमारी उंगली में चोट लग गई हमारी उंगली में ये दर्द हो रहा है लेकिन होता क्या है ये तत्सम होता है सेवन नमबर समास कहते है समास किसको कहा जाता है समास कहा जाता है सब्दों के मेल को कहा जाता है अक्षर के मेल को दोस्तों कहा जाता है संधी और समास को कहा जाता है सब्दों का मेल कहा जाता है इसलिए समास के ये हम option number A, टिक करेंगे, अगला, क्रिया विशेशन एक भेद है, भाईया तुरंत subscribe कर ले, अगर फेफड़ा फट रहे हैं, तो आप तक कुछ न कुछ पहुच रहा है, क्रिया विशेशन के भेद कितने, यानि क्रिया विशेशन एक भेद है, क्रिया विशेशन का क्या भेद है अब्बे का है विसेशड का है या फिर निपात का है या समापिका का है मैं कहता हूँ अब्बे का हो जाएगा दोस्तों एक प्रकार का हो जाएगा या अब्बे वो होता है जो लिंग बचन के अनुसार बदलता नहीं है लिंग बदल लो बचन बदल लो करता बदल लो बद अगर मैं आपसे कह देता हूं ध्यान दो अगर मैं आपसे ये कह देता हूं कि सुधाकर का अर्थ क्या होता है तो आप ये कहोगे कि सुधाकर को तो चंद्रमा कहा जाता है अगर मैं आपसे कह देता हूं दोस्तों सुधांसु का अर्थ क्या होता है सुधांसु को दोस्तों कह जाता है वो भी चंद्रमा कहा जाता है और अगर मैं कुवेर तो कुवेर तो है एक दंथ दयावंत है ना इसलिए इस question का answer C इही लोक का विपिरार्थक सारे chapter मिलेंगे all chapter का mock test question number 10 कहता है इही लोक का विपिरार्थक सब्द बता दो तो इही लोक कहा जाता है पर लोक option number 10 इसमें व्याख्या करने की बात है नहीं उपकार का क्या हो जाएगा तुरंत बता दो कमेंट करके अपकार होगा एक कुशन लेते हैं लोक कोक्ति से भी लिया है आये थे हरी भजन को ओटने लगे का पास आये थे हरी भजन करने के लिए और भहिय लोक कोक्ति का मतलब यहां पर इंडायरेक्टली कह रहा है कि कारे तो अच्छा करने के लिए आये थे लेकिन अन्य कारे में लगे हरी भजन करने आये थे लेकिन ओटने लगे का पास तो इसलिए option भी हो जाएगा बारा नंबर कहता है निमलिखित में कौन सा कमल का प्रयवा आची नहीं है देखो भाया कुबले होता है अंबुज होता है दुनिया के जितने भी जावाले सब दोते जलज पंकज नीरज दीरज तोयज बारीज यह सब कमल के हैं राजीव होता है अगर दुनिया के जावाले कमल होते हैं तो दुनिया ये भी सचा है कि दावाले वो हो कि हमते उन्हें क्या क्या कहाइपा बड़ा अच्छा प्रस्वर्श्ण है कि अगर कोई वाक्य के साथ लग जाए वह क्या है जोब भूल होता है तो बल का управ की केवल निपात में तुमको यही रुकना पड़ेगा तुमको कल रही जाना यही वर्ड है ना जब तक मैं आ जाओं तब तक तुम यहीं खड़े रहना याद यह रखना है दोस्तों जब कोई वाक्य में बल देकर कहा जाए तो वहां पर निपात का प्रियोग होता है कुछसा नमबर 14 बहुत इंट्रेस्टिंग है हिंदी वर्ड माला में उसम मेंजन यह आते हैं आपके मूर्धन्य हैं यह आते हैं आपके दंते हैं यह आते हैं आपके उसम हैं हमसे उसम वेंजन पूछा है तो उसम हो जाएगा ऑप्शन नमबर ए जो व्याकरण जानता है उसके लिए एक सब्द क्या होगा अरे व्याकरण जो जानता है वो व्याकरण साथ जुड़ते हैं प्रत्य क्या है जो पीछे जुड़ता है किसके सब्द के पीछे जुड़ता है कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों प्रत्य ये होते हैं दो प्रकार के एक होता है क्रदंत और एक होता है तद्धित क्रदंत प्रत्य क्रा से क्रदंत क्रा से क्रिया ये आप युद्ध स्थविर, युद्ध स्थिर, युद्ध थिरक, युद्ध स्थाई, कुश्षन नमबर 17, आंसर ऑप्शन नमबर B, अगला कुश्षन अठारा नमबर है, कमाल के समान नयन में कौन सा समास होगा, अगर मैं कह दूं कमल, कमल, कमाल नहीं, स्वरी, कमल के समान, अब तो सब्द है इसी को तोड़ के इसको लिख दिया अच्छा नयन का मतलब होता है आँख होता है अब जब नयन का मतलब आँख है तो आँख किस तरीके की कि कमल के समान और कमल के समान अगर नयन है तो यह बताओ विसेस्ता है विसेस्ता है तो तुलना है और तुलना है तो वि अंसर क्या होगा कि कोई चीज अगर आखों में गड़ रही है तो मैं कहता हूँ कि वो दोस्तों है कि मन में खटक रही है क्या है वो मन में खटक रही है आंसर ऑप्शन नमबर भी अब देखो कोई चीज आखों को सुहाती है कोई चीज नहीं सुहाती है तो मन में जो चीज ख Excel सुझ वर्तनी वाला सब्द आपको बताना है चार उप्संद दिये हैं सुध वर्तनी आपको बताना दिये हैं सुध्ध वरतनी आपको बताना थेके कवित्री को कभी net कि लिखा जाता है क्या लिखा जाता है का कव इत्री तदो परांत को कभी भी तदो परांत लिखते हैं और जो हमेशा गलत लिखके आए हैं बताओ कभी भी आपने सुना है लेकिन यही लिखते आए और वो गलत लिखते आए हैं आंसर हमारा option number A ही सही है अगला question अच्छा अगर आपको NCRT की बात कर लो या Google बहुत से बच्चे केंगे सर नहीं मैं मैं तो नहीं मानू यह तो सर्च कर लो है ना दिल से जुड़ो बिल्कु बहुत बढ़िया गलत तो पढ़ा नहीं सकता 22 बंदर का तत्सम रूप क्या है बंदर की मैं बात कर लेता हूं तो बंदर का तत्सम रूप होगा मैं कहता हूं बंदर बानर हो जाएगा अब बंदर का जब बानर हो जा चलो बताओ बाजाल का सही संधी, 15D न्पर ए लॉक हो जाएगा अगला बैठे से बगईर बैगार बखली, एक लोकष्टी एक कहावत है बैठे से बैगार बखली, कहावत का सही अर्थ क्या होगा? हम option number A की बात करें बैगार की आदत होना बैठे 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 बैगार होती है निर्थक से कमलाव का काम अच्छा है या बैगार की आदत ना डालना मैं कहता हूं दोस्तों निर्थक से कमलाव का काम अच्छा है बैठे से बैगार भली अगला यारा लावा वेंजन को क्या कहा जाता है तो यारा लावा वेंजन को कहा जाता है अंतस्त वेंजन इनकी संख्या होती है पूरी चार इनकी भी संख्या पूरी चार इस पर सुवेंजन होते हैं कितने पूरे 25 होते हैं क्या मैं कहता हूँ बिल्कुल दोस्तो 25 होते हैं अगला क करपट का तदभो रूप क्या होगा अरे तो मतलब कंफर्म है कि करपट जो है संस्कृत है संस्कृत सब्द होगा मतलब इसका अगर तदभो देखा जाए तो यह होता है कपड़ा और कपड़ा तो मतलब option number D अगला निम्लिकित में से सकर्मक्रिया बता दो सकर्मक्रिया का concept सम और कर्म माने होता है कर्म जहां पर कर्म साथ में हो कर्म सही तो हो जैसे जैसे कहता बालक खिलोना पाकर हसता हसना कोई कर्म है नहीं पच्छी आकास में उड़ते है कोई कर्म है क्या पच्छी कोई कर्म कर रहे हैं नहीं दोस्तों बालिका निवंद लिख रही है यहां पर कर् अब देखो इस question में बहुत से बच्चे गलत करेंगे क्यों करेंगे मैं बताता हूं अब जो नाक का बाल है यह बताओ बहुत से बच्चे कहेंगे कि यह कस्ट देना होना चाहिए मैं तो बिल्कुल option number C के साथ जा रहा हूं यही कहोगे आप लोग लेकिन गलती मत करना इस question का answer हो जाएगा अधिक प्रिय होना अच्छा कभी आपने यह देखा होगा नाक में बाल है और आपने क्या कभी तलवार लेके या कभी आपने उसके साथ लड़ाई की है क्या अरे भाया वो नाक में बाल है मतलब तुम्हारे घर में बैठा है तुम्हारे घर में बैठा है उस तो कव इत्री है और कव इत्री का मतलब है option नंबर क्या हो जाएगा डी हो जाएगा मैं कहता हूँ बिलकुल कभी वाला कभी मत मारना अगला निमलिकित में से कौन सा रात्री का पर्यावाची यहाँ पर रात्री का पर्यावाची नहीं है रात्री का पर्यावाची में निशी समीर कैसे आ जाएगा समीर तो दोस्तों बायू का होता है जिसको हवा कहा जाता है और जब हवा है तो बायू समीर एक ही चीजे है 31 देखिए निम्लिकित में किस वाक्य में सकर्मक करिया है सकर्मक का मतलब फिर वही जहां पर कर्म है हमने का हसना कोई कर्म नहीं मैंने का अगर टहलना कोई कर्म नहीं मैंने का दोलना कोई कर्म नहीं बच्चे छत पर क्या कर रहा है पतंग गोड़ा रहा है हाँ बिल्कुल कर्म है तो जब कोई कारे कर रहे होते हैं तो वहाँ पर कर्म है सब्द अनवय का बहुत बार पूछा गए एक्जाम में सब्द अनवय का सही संदी विच्छेत क्या होगा मैंने नीचे टेलिग्राम की लिंक दे दी है टेलिग्राम को जरूर यहां पर जॉइन कर ले सब्द अनवय का सही संदी विच्छेत क्या होता है तो अनुधन आ बरावर अनवय ओप्शन नमबर A जायेगा सुर संधी के साथ कलेजे पर साप लोटना, मुहावरे का अर्द क्या होगा, दुखी होना, इर्शिया से जल उठना, दुस्मनी निकालना, दीनता प्रकट करना कलेजे पर समप लोटेगा तो क्या होगा इरसिया से जल जाओगे इस लिए इस कुईशन का अंसर भी होगा अगला यथा रुची में समास कौन सा है यथा रुची दोस्तों यथा रुची मैं कहता हूँ यथा रुची में अगर देखा जाए वो आप देखते हो कि अगर संदी बिच्छेत करोगे तो क्या हो जाएगा यथा और धन रूची और दुनिया का अगर कोई भी अगर उपसर्ग आ जाए ध्यान दीजेगा इस्थावर का विलोम सौ से ज़्यादा वार पूछा गया कुछ सरह है इस्थावर का विलोम होता है जंगम होता है इसलिए इसकूशिन का अंसर D नीचे दिये गए विकलपों में से तत्सम सब्द का चैन कीजे तत्सम सब्द वो होता है जो संस्क्रत का होता है जिस तरीके से आप गेहूं की बात करते हो गोधूम होता है गोबर की बात करते हो गोमे होता है और कपड़ा की बात करते हो करपट होता है आग की बात करते हो अगनी होता इसलिए इस question का answer B निमलिकित में किस सब्द में गुल संदी है गुल संदी किस में होगी गुल संदी उसी में होगी गुल संदी की trick note कर लीजेगा संदी की अगर मैं बात करता हूँ दुनिया में कोई सब्द आए देखो बाके उपर एक मात्रा लगी हूँ यह वाली बिलकुल सही बात है दोस्तों देवेंद्र हुआ, मुनेंद्र हुआ, मुनेस हुआ, सुरेस हुआ, महेस हुआ, राकेस हुआ, दिनेस हुआ है ना निमेश हुआ जितने भी ऐसे सब्द हैं उनके उपर एक मात्रा आए की हो या एक मात्रा कुछ भी ओकी है होनी एक मात्रा चाहिए अगला उत्पत्ति के आधार पर अगर पूछा जाए क्या कि उत्पत्ति के आधार पर उत्पत्ति के आधार पर सब्द के भेद होते है चार तत्सम तदभो देसज विदेसज क्या तत्सम तदभो देसज विदेसज ये आपको चार याद रखना है T.T.D.V संस्क्रत के ऐसे सब्द जिसे हम जियों का त्यों प्रियोग में लाते हैं जैसा का तैसा प्रियोग में हम लेकर आते हैं वो तत्सम कहलाते है option number A निम्लिकित में root सब्द कौन सा है root सब्द की क्या trick है root सब्द जितना छोटा है उतना ही छोटा answer होगा अब आपको गया सर ये भी trick है मैं कहता हूँ दो trick बताऊंगा जितना छोटा है ये उतना छोटा answer होगा पहले trick दूसरा उसका संदी भी छेद नहीं हो सकता देखलो संदी भी छेद नहीं हो सकता पाधनसू हो सकता है नहीं सब्द रचना के अधार पर बताएए कौन सा सब्द योगरूड है योगरूड की trick क्या है तो मैं कहता हूँ योगरूड की trick लिखो लिखो योग रूड की ट्रिक वही है जो दुनिया में बहुबरी समास है बहुबरी समास जलज कुसल बिन में पवित्र जलज हो जाएगा जलज अर्थाद जो जल में उगता है कीचन में उगता है अर्थाद कमल की बात है answer D होगा समास भी यहाँ पर बहुबरी और योग रूड भी हो जाए निम्लिकित में रूड होगा बोले सर आपने तो बताया था कि सबसे छोटा हो लेकिन यहाँ तो तीनों options में कहीं कहीं तीन options दिये तो मैंने का दूसरी trick लगा लो जिसका संदी भी छेद ना हो जो योग रूड ना हो जो बहुबरी ना हो तो आपको किसर कैसे मैंने का देखो मैंने का बैभव हो जाएगा इस question का answer मैंने का जा जा वाले तो यह सब कमल है ना यह जा कमल पंकज नीरज मलेज धीरज है ना यह सब जा और यह कमल है तो कमल का मतलब यह बहुबरी समाज बहुबरी है तो यह गुरूड हो जाएगा याद यह रखो कि बैभव का मतलब बैधन भव कर दोगे तो भी संदी भी छेद नहीं होगा मतलब जो टुकुडों में ना बटे आएए परिक्षा सब्द निम्लिकित वरगों में से किसमे आता है तो परिक्षा आता है दोस्तों संस्क्रत के अंतरगत आता यह तसम रूपी है मजिस्ट्रेट सब्द कैसा है मजिस्ट्रेट सब्द हमारे यहां का तो है नहीं मतलब क्या है बाहर का है और बाहर का है तो ये विदेसज हो जाएगा तो option number D हो जाएगा इंगलिस सब्द है निमनेकित में कौन सा सब्द क्या है? कौन सा सब्द देसज है? अब देसज सब्द वो होगा जो हमें पता ही नहीं कहां से आया है लोटा हुआ, बाल्टी हुआ, चिम्टा हुआ, फुकनी हुआ, है न फुनगी हुआ, करकर हुआ, मरमर हुआ, चरचर हुआ, खिड़की हुआ, खिचड़ी हुआ, है न जूता हुआ यह सब क्या है यह सब दोस्तों आपके देशज सब्द है जिनकी उत्पति का कोई पता नहीं योग रूड सब्द कौन सा है पीला घुरसवार लंबोदर नाक हमने का योग रूड की क्या पहचान जो बहुबरी हो अब इनमें चाटों बहुबरी कौन सा है अब देखो बहुबरी है हमारा option number C है इसलिए इस question का answer C निमने खित में कौन सा योगिक सब्द है अब आजाई योगिक की trick तो इसकी trick हमने रूड में क्या देखा था सबसे चोटा तो रूड यहाँ पर क्या हो जाएगा रूड यहाँ पर क्या हो जाएगा या इसका संधी बिच्छेद ना कर पाओ अब योगिक इसका उल्टा होता है मतलब योगिक की trick है जिसका संधी हो जाए वो योगिक है और जिसका संधी ना हो वो हमारा क्या है रूड है जिसका हो जाए वो योगिक है अब बताओ किसका क इसका हो जाएगा, ये भी आपका रूड़ है, ये भी रूड़ है, इसका हो जाएगा, बिद्या दनाले, option number C, प्रियोग की दर्शित से सूचम अंतर व्यक्त करने वाले सब्द क्या कहलाते हैं, जो सूचम अंतर व्यक्त करते हैं, दोस्तों, उनको कहा जाता है, लगवग ल गुरूड हो जाएगा, पाठ साला, पाठ दन साला, इसका संदी बिच्छत हो गया, और आज का इस वीडियो का अंतर प्रश्न, देख रहे हो, मैंने क्या बोला, मैंने का 20 मिनट तो हमने यहाँ पर क्या पहले ही बोल दिया था, कि हाँ सर 20 मिनट, तो 20 मिनट, मैं जो कहता ह पढ़ाऊँगा, इतने समय में कंप्रीट करूँगा, इतने कुश्चन कराऊँगा, उससे एक मिनट जादा नहीं, आंसर हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, योगिक सब्द के लिए तो अब कमेंट करके बताइए, योगिक सब्द के लिए कमेंट करके बताइए, तो यह टिक मिलेगा, सस्क्वाइब करने के लिए धन्यवाद आप किस सहर से हैं, किस जिले से हैं, कहां से हैं, किस गाहों से हैं अपना जिला कमें